सोशल मेडिया पर ये वीडियो तेजी से वाइरल हो रहा है वीडियो में देखा जा सकता है कि एक शक्स नियूस पिपर बढ़ रहा है अचानक कुछ सेकेंड बाद ही बैठे बैठे वहीं पर गिर जाता है और महज पांच सेकेंड में ही उसकी मौत हो जाती है हलाकि ये वीडियो सेसी टीवी में खैद हो गया है बताया जा रहा है कि वीडियो में देख रहा शक्स राजस्थान के बाडमेर में कपड़ा वैपारी था कपड़ा वैपारी का नाम दिलिप कुमार है दिलिप एक किलनिक पर अखबार पढ़ रहा था उसी दोरान अचानक से जमीन पर गिर जाता है और उसकी मौत हो जाती है वीडियो में ये भी देखा जा सकता है कि आसपास खड़े नर्सिंग स्टाप दोड़ कर आते हैं और उसे संभालने की कोशिस करते हैं उसके बाद उसे अस्पताल ले जाया जाता है जहां पर उसकी मौत हो जाती है बैपारी के भाई महिंदर ने बताया कि दिलीब कुमार दो दिन पहले ही बार मेर आये थे और पूरी तरह से स्वस्त थे बताया जा रहा है कि ये घटना पांच नवंबर की है दिलीब कुमार किलनिक पर दात में दर्द का इलाज कराने पहुशे थे जहां माइनर अटेक आने से उसकी मौत हो गई अब ये वीडियो सोशल मेडिया पर तेजी से वाइरल हो रहा है लोग इसे शेयर भी करना है लेकिन ऐसा नहीं है कि ये पहला मामला है इससे पहले भी कई लोगों की जान अचानक हार्ट अटेक से चली गए जिसमें सिंगर केके भी शामिल है सिंगर केकी की मौत अचानक स्टेज पर हार्ट अटेक आने से हुई थी उसके बाद कमेटियन राजु श्रीवास्तव को भी जीम के दोरान अचानक हार्ट अटेक आया था बाद में अस्पताल में भरती कराया गया लेकिन कुछ दिनों बाद ही उनकी मौत हो गई एक और वीडियो यूपी के बरेली से सामने आय थी जिसमें एक शक्स दोस्त के बर्थडे पार्टी में डान्स करते करते शक्स अचानक जमीन पर गिर जाता है और वहीं पर उसके मौत हो जाती है बीर रिपॉर्ट नियोस तर करता बाद हो जाता है